दिली आयोग में दिली में चुनाव आयोग जोर शोर से मतदान की तयारों में जुटा हुआ है उत्रपूर्वी जिले की डियम के मताबक समवेदन शील लाकों में मतदान कराना सबसे बड़ी चुनाओती है डियम ने कहा कि इसके लिए एक्स्ट्रा पूलिस फोस के साथ साथ अधिकारियों को भी राउंड अ क्लॉक काम करना पड़ेगा इसके रावा किसी भी कारक्रम यानि जनसभा या फिर अन्न कारक्रम के लिए पर्मिशन सिंटर भी शुरू कर दिये गए हैं डियम ने कहा कि पर्मिशन ऑनलाइन ही दिये जाएंगे पूरे मामले पर उत्त पूर्वी जिले के डियम अशुशी कौशल से बात की जिले हमारे समधाता वशुजी जाने दिल्ली में विधानसवा चुनाओं का बिगूल बच चुका है राध्यतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी है साथ-साथ चुनायोग भी अपनी तैयारी में जुटा है हमार साथ उत्तर पूर्वी जिले की डियम है जिनके पास पांच विजांस पाशेत्रों की जिम्मेदारी है तैयारी उनकी भी लगवग करीब करीब पूरी होगी जोब तक होनी चाहिए थी पूरी तरीके से तैयार है और हमने जैसे एनाउंस हुए एलक्षन उसी टाइम से अपनी पर्मिशन सेल यहां पर स्टार्ट कर दिये और हमारा कंट्रोल रूम रेडी है पर्मिशन सेल में यह बताना चाहूंगी कि पूरे ही लाइन डिपार्टमेंट जिसमें सब्सक्राइब करते हैं उसके बाद उसकी पर्मिशन दी जाती है वह हमने मीडिया में भी ब्रीफ किया है अदर्वाइस हमने इन सभी लाइन डिपार्टमेंट की मीटिंग लिए और इन सभी को बुला के इनको बताया है कि इनकी क्या जिमेदारिया है और अपनी पर्मिशन सेल हमने यहां पर स्टार्ट कर दी है इसके साथ हमारा कंट्रोल रूम जो की जिसमें की डेडिकेटेड लाइन दी गई है कंप्लेंट की उसको हमने रेडि कर रखा है वहां पर भी ऑफिसस मौजूद है और वह कंप्लेइन को रिसीव करेंगे और जो भी कंप्लेइन जिसंबी एसी से परटेन करती होगी उसमें उसको भेजा जाएगा और उसका तुरंत निप्टारा किया जाएगा साथ ही साथ जिस तरीके से हमारा election commission काफी active है और उसकी जो guideline रहती है जो direction आती है सी वीजिल उसके हिसाब से सी वीजिल में भी अगर हमारी complaint आती है तो उसको भी हमारी teams ready है और उसको भी हम तुरंत उसका निप्टारा करेंगे तो आपके पास तो पांच विजांसवा शेतर काफी dense population है और काफी sensitive भी है हाल में कुछ गटनाए भी गटी थी क्या लगता है कि इसको tackle करना manage करना थोड़ा चुनोती पूर्ण भी है बिल्कुल चुनोती पूर्ण है लेकिन इसमें हम अपना पुलिस से सहय योग लेंगे और पूलिस के साथ सहयों के साथ हमारे सारे officers इसमें ready रहेंगे और हम पूरी तरीके से active हो के अपने polling booth पर जो भी facility देनी है वो facility भी देंगे जो security करनी है वो security भी करेंगे और हमारे officers उसमें पूरी तरीके से जागरुक रहकर ऐसा करेंगे कि जिससे की 100% voting हो ज्यादा से पर ऐसे हैं 45 locations ऐसी हैं जिसमें लगबक 300 ऐसे polling booth हैं जो कि हमारे critical है यह वोटर टर्लाउट आप लोगों का बार टार्गेट रहता है उसके लिए कुछ खास कर रहे हैं आप रहे हम स्वीप activity करते हैं हम लोग static location और अपना mobile location पर अपना EVMs लेके जाते हैं हमारे officers और उसका hands करवाते हैं लोगों को दिखाते हैं मिलाते हैं बताते हैं कि आप किस तरीके से इस पर वोट डालेंगे किस तरीके से आप वीवी पैट का इस्तमाल करेंगे और कितना genuine यह रहेगा साथी साथ हम वोट जाद से जाद publicity हो और इसके लिए हर आदमी अपने घर से निकले और व असान टाइप तो कम समदी नहीं रहा यह लेक्शन कभी असान नहीं होता है लेक्शन के लिए पूरी तरीके से आपको मुझताधी दिखानी पड़ती है आपको पुलिस से कॉपरेशन लेना पड़ता है और पुलिस अपनी ड्यूटी करती है सिक्योरिटी देती है और हमार जाता है उसको पूरी तरीके से कंप्लीट करके हमें देना पड़ता है वो ही हमारा चैलेंज होता है तो शुक्रिया मैं कुल मिलाकर इनका कहना यही है कि जो डे बाइडे जो तैयारी होनी चाहिए उसी तरह से तैयारी हो रही है लेकिन चुकि ये पांच जो जिम्मेदारी में हैं वो काफी ज्यादा घनी आवादी वाले इलाके हैं और हाल में जो घटनाय हुई थी उसकी बज लेकर भी जो प्रयास किये जाना है वो भी अब धीरे-धीरे जोर पकड़ेगा ताकि लोग जाए-जादा वोट के लिए बाहर भी निकले हैं उत्तर पूर्वी दिल्ली से क्याप्रसर मनोज कोली के साथ मैं अबिशुजीत ज्या टोटल नियूस के लिए